हालो फैंस आप देख रहे हैं चैनल यूर एक्जाम गुली आप सभी का आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत श्वागत थे तो जैसे कि दोस्तों आप लोग जानगे हुआ कि हम बात करने वाले हैं आपके के कट आफ के बारे में जहां दोस्तों एक सर्वे के अनुशार आप लोगों का कट आफ क्या जा सकता है हम उसको देखने वाले हैं आप जो सर्वी हुआ था वह बन थाउजंट के उपर हुआ था हाजी फैंस इसमें आप लोगों की जो हार्ट सिप्ट है उसका भी आपको पत पता चल जाएगा एंड इसके सांथ साथ आप लोगों का किस दिन कौन से सब्सक्राइब नहीं तो इसको सबस्क्राइब बबस कर लें वीडियो के वाजी में आपको देख रहा होगा एक बेल आइकन उसको भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर एक वीडियो आपको टांप बिल्कुल न बूलें तो चलिए दोस्तों जादे टैमनले तो करते हैं वीडियो को सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आखरकार सर्वे में जो नतीज्ज आ है उसमें सबसे पहले एह देख लेते हैं कि आप लोगों की जो सबसे हार्डेट या काथेंशिप थी वो कौन सी थी तो दोस्तों यहाँ पर मैंने करीवन करीवन आपकी 500 Candidates के comments का analysis किया है तो इसमें एक चीज का पता चला है कि आप लोगों का जो सबसे hard shift रहा है दोस्तों गो रहा है आपका आपके 5 March का प्रेथम shift जी हाँ दोस्तों 5 March का first shift Candidate के अमसार सबसे ज़्यादा tough रहा है यहाँ पर Candidate ने adding maximum score किया है तो दोस्तों average आपर score आया है निकल के कितना जी हाँ दोस्तों मात्र and only 112 marks इस दिन जिन दिन Candidate ने paper दिया था उनका सबका score मैंने देखा है तो average score निकल रहा है 112 marks 5 March की प्रेथम shift यह सबसे hard अभी तक के analysis में सामने निकल के आई है अब यह तो हुआ कि सबसे hard shift कौन सी थी अब हम देख लेते हैं कि सबसे easy shift कौन सी थी जो सबसे ज़्यादा scoring रही है तो dear fans आप देख सकते हैं हम आगे हैं English slide मेर बात कर लेते हैं कि आखरकार सबसे subtle shift कौन सी रही है जिसमें सबसे ज़्यादा score किया है Candidate ने तो fans जैसे कि हमने जो survey किया था उसमें हर एक के comments का analysis करने पर एक बास सामने निकल के आई है कि दोस्तों आप लोगों का जो 7 March था जहां इसने बात करें Candidate का score कितना रहा है तो दोस्तों आपको बता दें यहां पर maximum Candidate का score जा रहा है 145 प्लस जी हां दोस्तों 145 प्लस कहने का मतलब साथ मार्च की प्रेथम सिप्ट में आप दोस्तों हमने यहां पर जान लिया कि आपकी सबसे सरल एंड सबसे कर्थेन सिप्ट कौन सी थी अब चली हम थोड़ा सब्जेक्ट बाइस भी देख लेते हैं कि आप लोगों की जो सिप्ट रही है किसमें Candidate ने जादा score किया है औ जिसमें हमने ग्रूप क्रियेट किया था और Candidate ने भाग लिया था तो सबसे पहले देखी दोस्तों यहां पर बात करते हैं किसकी आपके English की जिहां दोस्तों English की बात करें तो आपका यहां पर Candidate का कहना है कि जो साथ मार्च की प्रेथम सिप्ट थी सबसे ज्यादा कठे मानी गई जी हाँ दोस्तों आपको बता दें यहां पर मैंने आपके सब्जेक्ट हैं मानी है तो ङप सब्ज्छ का लिया है वह ने साथ मार्च की प्रेथम सिप्ट जिसमें maximum candidate का score गया है कितना 38 जी हाँ दोस्तों English में एंड इसे प्रिकार से बात करते हैं क्या आपकी सबसे easy shift कौन सी तो दोस्तों आपको बता दें English की सबसे easy shift मानी गई है 5 March की second shift जी हाँ candidate का maximum score आया है यहाँ पर 42 English subject में आपकी 5 March की second shift 42 42 score यहाँ पर निकल के आ रहा है आप बात करते हैं नेस्ट English subject तो दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे तो English subject आता है आपका क्वेंट फैंस बात करें क्वेंट की तो यहाँ पर candidate ने maximum score किया है 5 March में 18 नमबर जी हाँ दोस्तों पांच मार्च की second shift में यहाँ पर सबसे ज़्यादा कम मार्च हमको देखने को मिले हैं candidate के फैंस बात करें तो यहाँ पर second shift में only 80 से उपर कोई candidate गया ही नहीं तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा cutting shift हमारी यही निकल के आ रही है एंट बात करते है हैं सबसे ज़्यादा इजी तो दोस्तों 9 मार्च की third shift जी हां दोस्तों 9 मार्च की third shift में सबसे ज़्यादा maximum score हमको दिखा है कितना 43 candidate का तो यहाँ पर हम इसको सबसे ज़्यादा इजी shift मानेंगे किसकी point subject के लिए अब बात करते हैं next क्या आपका gk section तो दोस्तों gk section की बात करें तो यहाँ पर candidate का score देखने एक बात पता चलता है कि आपकी जो 6 मार्च की second shift है उसमें सबसे ज़्यादा कठिन मानेंगे क्यूंकि यहाँ पर सबसे कम score देखने को मिल रहा है जी हाँ दोस्तों and only 13 अभी तक score इस survey में निकल के आया है and बात करते हैं क्या कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा कौन सी रही तो दोस्तों आपके gk section में सबसे ज़्यादा score देखने को मिल रहा है तो को मिल रहा है साथ मार्च की प्रेथम shift में साथ मार्च की प्रेथम shift में maximum score हमको देखने को मिला सर्वे में कितना 23 यह बहुत ज़्यादा score हो गया है आपके gk section में आप बात करते हैं last क्या आपका reasoning जी हाँ दोस्तों तो reasoning की बात करें तो यहाँ पर आपका 6 March की 3rd shift में maximum एदी score देखने को मिला है तो कितना 32 तो फैंस बात करें यहाँ पर 32 candidate का यहाँ पर आपका कठिन माना जाएगा shift और सबसे ज़्यादा अधिक्तम marks आएं आपके 6 March की 2nd shift में reasoning में तो दोस्तों यहाँ पर यह shift सबसे ज़्यादा easy मानी गई है 42 marks इसमें निकल के आ रहे हैं और कम से कम score हमको देखने को मिला है आपकी 6 March की 3rd shift में यहाँ पर 32 marks ऐसे निकल के आ रहे हैं यहाँ पर हमने जाना कि आपकी जो shift है shift wise कौनसी shift easy रही कौनसी shift आपकी hard या कठें रही इस सब आकड़े आपके 1000 students के उपर लिए गये हैं आप चलिए इस सभी का आकड़न करने के बाद आखिरकार आप लोगों का score कितना होना चाहिए कि आप एक shift zone में हो और आप अपने tier 1 को crack कर सकें चलिए फैंस बढ़ते हैं आंगों करते हैं cut off को देखते हैं हाँ तो डिया फैंस हम आगे अंगली करते हैं हम बात कर लेते हैं आपके यहां पर category wise आखिरकार आप लोगों को cut off किया जाए सकता है तो दोस्तों हम सबसे पहले बात करते हैं कि इसकी उन shift का जिनका सबसे ज़्यादा hard paper आया है और सबसे काम इसको रहा है student का कि आप लोग यहादी student school पर यह service किया गया था उसके आधर पर आप लोगों का analysis है आपके एक दो marks आगे पीछे होते हैं तो आपको attention लेने की आवसकते नहीं चुंकि यहाँ पर एक expected का top बताया जा रहा है तो दोस्तों हम पहले दिखते हैं किसको यूर को यहादी आप cutting वाली सिप्ट में फसकते हैं और आप यूर कैटिग्री से हैं आपने marks बनाया है करिवन आपके 100 से लेकर कहां तक 105 के बीच तो दोस्तों after normalization आपका यहाँ पर selection 101% हो जाएगा आपके मैंने last year के cut off को भी देखा हर एक चीज को देखा आपके comments का analysis किया इस आधर पर आपनों का cut off निकाला है आपकी सबसे ज़्यादा hard shift थी आपको मैंने जैसे की बता है यादि आप उस shift में आ रहे हैं तब जाके आपका इतने number में selection हो जाएगा चुकि उसमें normalization बहुत जादा होगा आपका cut off आभी में बता दूँगा easy बाली shift का कितना जाएगा आप normalization के बाद वहीं पहुंचने वाले हैं आपको tension की आवा सकते नहीं यादि आपकी hard बाली shift है और आप एतने marks ला रहे हैं 100 से लेकर 105 तक तो आपको tension की कोई आवा सकते नहीं आप बिल्कोई tier 2 की तैयारे में लग जाएं चली हम देखते है nest OBC तो फैंस यदि आप hard बाली shift में first रहे हैं और आप OBC के डिग्री से आते हैं तो दोस्तों यदि आपने marks बना है करें उनकितने 98 से लेकर आपके कहां तक जिहां दोस्तों आपके marks आ रहे हैं 102 के बीच तो आपका selection भी यहां पर कोई रोकने वाला नहीं आपका done हो जाएगा after normalization आप चली देख लेते हैं nest किसका SC का तो फैंस आपको बता दे हैं और आप cutting वाली shift में आये हैं फसे हैं और आपने score गेंग किया है कितना आपने गेंग किया है 95 से लेकर आपके कहां तक आपके हांड़ाइट के something तो दोस्तों आपका भी after normalization 101 होने वाला है selection अब यह नहीं समझ लेना कि इतने number में selection होगा इतने number में तब होगा जब आपकी hard shift है after normalization आपके marks increase होने वाले है 100% बात है ओके चलिए हम देखते है next st तो दोस्तों आपको बता दिए आप st से ब्लॉंग करते हैं और आपकी shift थी सबसे कठें जैसे कि मैंने बताया है आप उस shift में फस रहा है तो दोस्तों आपके marks आ रहा है कितने 94 से लेकर आपके marks एदी बन रहा है 99 के बीच तो आपका selection यहाँ पर 101% होने वाला है after normalization चलिए हम देख लेते हैं next तो दोस्तों बात आती है EWS की आपको बता दे हैं आप EWS से ब्लॉंग करते हैं और आपने marks gain की है hard वाली shift में कितनी 99 से लेकर आपके 103 के बीच एदी आपने इतने score gain किया है तो आपका selection भी हाँ पर 101% हो जाएगा after normalization आपको tension क्या वज सकते नहीं बेज़े जग हो कि आप next level की तेयरी करें आपके tier 2 की हमने यहाँ पर जाना कि hard वाली shift में आपके इतने marks आ रहा है आप today friends आप हम देख लेते हैं कि सबसे सराल बाली shift में आपके कितने marks आने चाहिए जैसे कि आपका selection हो जाए जैसे कि मैंने सबसे easy वाली आपकी shift को भी बताया है दोस्तों आप उस shift में आ रहा है तो आपके marks कितने होने चाहिए कि आपका selection हो जाए हम यह देख लेते हैं तो दोस्तों आप सबसे सराल वाली shift में फचते हैं और आपकी category है क्या यूर तो friends आप marks ला रहा है करीवन 130 से लेकर कहां तक आपके 135 के बीच आपके इतने score आ रहा है यूर category से तो आपका selection भी हाँ पर 101% होने वाला है कोई रोकने वाला नहीं आप अभी से आपके second tier की तेयरी में लग जाए हैं ओके आप देखते हैं क्या OBC का तो friends आपको बता दें OBC का कट-off भी आपको ज्यादा high तो नहीं बट आपको यहां पर करीबन 100 कि इतने आपको 125 से लेकर 130 के बीच marks लाना अनीवार है ओके आपको इतना marks आ रहा है तो आपका selection भी हाँ पर 101% होने वाला है आप बात करते हैं किसकी SC की आप SC से बलोग करते हैं और आपकी shift ही सबसे easy आपके marks बनना है कितने आप ला रहे हैं 122 से लेकर आपके 126 के बीच जी हाँ दोस्तों 122 से 126 के बीच आपका रोश्कूर आ रहा है तो आपका selection भी हाँ पर 101% होने वाला है एंड बात करते हैं SD की तो दोस्तों आपको बता दें आप SC से बलोग करते हैं और आपने marks again की हैं सबसे easy वाली shift में कितने आपने marks again की हैं 120 से लेकर आपके कहां तक 125 के बीच एदि आपके इतने श्कूर आ रहा है तो आपका selection भी हाँ पर बिल्कुल 100% होने वाला है आप अभी से आपके टायर 2 और 3 हैं के यारे में जी हाँ दोस्तों बहुत से candidate का कहना है कि क्या टायर 2 टायर 3 साथ ही में होंगे तो जी हाँ दोस्तों बिल्कुल 99% chances है कि आपके टायर 2 टायर 3 साथ ही में होंगे आप बात करते हैं क्या last EWS category की तो फैंस एदि आप EWS category से व्लोंग करते हैं और आपने सरलवाली shift में marks बना है कितने आपने marks बना है 128 से लेकर 128 से लेकर कहां तक आपके 132 के बीच तो आपका भी हाँ पर 130 सेलेक्शन होने वाला है आपको ड़नने की कोई आवस्ता नहीं और आप लोग चाहेंगी कि आपकी shift में normalization होगा कितना होगा जराई आपकी shift बहर दीजी थी तो आपकी shift में ज्यादा normalization की chance नहीं जाते बट हाँ एक से लेकर 5 की बीच आपके number increase हो जाएंगे एक भी हो सकता है दो भी हो सकता है तीन भी चार भी पांच बीच एक से लेकर 5 की बीच आपके number bury करेंगे आपकी सबसे वाली shift में और जैसे कि मैंने बता है जो सबसे हाइड वाली shift थी cutting थी उसमें marks आपके आराम से 30-35 तक increase हो जाते हैं चुकि ऐसा हुआ है मैंने खुद अपनी आख से रेखा है पैसेट नम्मर वाले के number 79 तक पहुंच जाते हैं तो आप सोची कि क्या नहीं हो सकता जी हां दोस्तों आप बिलकुल tension ना ले एदी मैंने इतना जो जाता आपको बता है आप इसके बीच में आ रहा है तो आपका selection 101% sure है बिश्वास मानिए होगा तो होगा एक से दो नम्मर का hair फेर यहां वाँ देखने को मिल सकता है बट एदी आपके इतने माक्स हैं तो आपको next level की तेयरी करने चाहिए आपको अपना time बिलकुल नहीं गवाना चाहिए फैस वीडिवाई पसंद तो लाइक करें चैनल अपने है तो सब्सक्राइब कर लें तब तक कि लिए लेते हैं आपसे विदा take care love you all जे हिंद जे भारत